इस समय आपकी जिन्दगी में सबसे ज्यादा महत्वपूर्ण चीज क्या है? आप अभी जिन्दा है, है ना? वो सब तो ठीक है सद्गुरू, पर मेरे पास हजार के नोटों का एक बंडल है सद्गुरू, और मुझे पता नहीं मैं कहा जाओ। ठीक है, अभी वो भी महत्वपूर्ण है, लेकिन इस वक्त सबसे ज्यादा महत्वपूर्ण चीज क्या है? आप अभी जिन्दा हैं, है की नहीं? चुकि आप जिन्दा हैं, आपका परिवार महत्वपून बन गया है, आपका पैसा महत्वपून बन गया है, आपका देश महत्वपून बन गया है, और भी कई सारी चीजें महत्वपून बन गई हैं, सिर्फ इसलिए क्योंकि अभी आप जिन्दा हैं, और यही सबसे जाग जाते हैं। क्या आप खुद को एक बड़ी सी मुस्कान देंगे, अगर आप जिन्दा हैं तो? और अगर ढ़ाई लाख लोगों की मौत हुई, तो कम से कम बीस से तीस लाख लोगों ने अपने किसी प्रिय विक्टी को खो दिया। तो आप उन तीन चार लोगों को चेक करें, जो आपके लिए बहुत एहम हैं, हर को याद जिन्दा है। एक और बड़ी से मुस्कान, इसके बाद आप समय देखें, साड़े ग्यारा बज रहे हैं, आप अभी भी जिन्दा हैं। ये मत सोचिए कि एक मजाक है, जो यहाँ टिक-टिक कर रही है, वो घड़ी नहीं, आपकी जिन्दगी है। ये घड़ी टिक-टिक नहीं कर रही है, आपकी जिन्दगी टिक-टिक कर रही है। और आप बारा बज गए हैं, आप अब भी जिन्दा हैं। आपको मुझसे वादा करना होगा, कि जब भी आप घड़ी देखेंगे, आप खुद को एक बड़ी सी मुस्कान देंगे। अगर आप जिन्दा हैं तो, अगर आप मर चुके हैं, तो आपको छूट है। लेकिन सड़कों पर इतने लोग तो ऐसे चलते हैं, मानों वो अपनी कबर के लिए अभ्यास कर रहे हैं। चिंता मत कीजिए, वो दिन भी आएगा। मौत बहुत बहुत असरदार होती है, इसके लिए अभ्यास की जरुरत नहीं है। जब यह घटती है, तो बूम, 100% घटती है। कभी कोई बेअसर तरीके से नहीं मरा। लोग बेअसर तरीके से जीते हैं, लेकिन कोई बेअसर तरीके से नहीं मरा। तो क्या आप मुझसा यह वादा करेंगे, जब भी आप घटी देखेंगे, आप खुद को एक बड़ी सी मुसकान देंगे, अभी भी जिन्दा हूँ। आप नहीं जानते कि ये कैसे चल रहा है क्या आप सच में जानते क्या आपको पता है कि ये कैसे चल रहा है नहीं और बहुत से लोग जो आपके और मेरी तरह बिलकुल असली थे और वो गायब हो जाते एकदम गायब फिर वो कहीं नहीं दिखते अगर आप अपनी नश्वर्ता के बारे में कभी-कभी सोचते हैं तो ये विचार आपको उदास कर देगा आपको भैबीत कर देगा अगर आप हर पल इसके साथ जीते हैं तो ये आपको पूरी तरह से प्रसंद और जीवन्त बना देगा क्योंकि केवल ये एक चीज कि ये जीवन हमेशा के लिए नहीं है ये केवल थोड़े समय के लिए ही है और अब जितना अधिक प्रसंद होंगे ये उतना ही छोटा होता जाएगा अगर आप परमानंद में हैं तो इसे गायब होने में देर नहीं लगेगी तो अगर आप इसे लंबा खीचना चाते हैं आपको खुद को बिलकुल दुखी बनाना होगा वरना इसे ओजल होते देर नहीं लगेगी अगर आपने इसके साथ समझाता कर लिया अगर आप इस तरह जीएं कि आप हर ख्षण केवल एक और एक बात को ही सराने लगें कि आपके जीवन में सबसे एहम बात यही है कि आप इस समय जिंदा है जिंदा होना पूरी तरह से जिंदा होना सौप्रतिशत जिंदा होना ही सबसे एहम चीज है क्योंकि अगर कोई चीज पूरी तरह से जिन्दा है, तभी आप उससे कुछ खूपसूरत बना सकते हैं मान लीजे आपके घर में एक छोटा सा पौधा है या मान लीजे आपके घर में एक आम का पेड़ है, वो कुछ इस तरह है, जो बस आपकी नकल कर रहा है क्या आप इससे खूपसारी मिठास पा सकते हैं? नहीं, ये जबरदस तरीके से जिन्दा है, अब आप इससे मिठास की उमीद कर सकते हैं किसी को भी जीवन ताम के पेड़ को ये सिखानी की जरूरत नहीं पढ़ती कि महरबानी करके मिठास दीजिए, ये अपने आप ही मिठास देगा, है न? दुखी लोगों को सिखाने की ज़रूरत पड़ती है कृपया प्रेम के साथ रहें कृपया लोगों के साथ अच्छे से पेश आए नम्रता से पेश आए ये करें, वो करें ये सब करना ज़रूरी है क्योंकि आप केवल आधे जिन्दा रह गए है अगर आप जबरदस तरीके से जिन्दा होते तो मानवी चेतना की प्रकृती है कि वो मिठास का रस निकालती रहती है जीवन के हर क्षण में हम नहीं जानते कि आप कौन से महान काम करेंगे या नहीं करेंगे हम नहीं जानते कि आप पर ये एक काम तो आपको खुद के लिए करना ही चाहिए इस एक चीज के आप हगदार है ये एक चीज पूरी सौप प्रतिशत आपके हाथों में है कि आप यहाँ एक आनंदित इंसान की तरह रह सकते हैं इतना तो हम में से हर एक के लिए संभव है हमारे आसपास की दुनिया को ठीक करने की हमारी क्षमता कई तरह की वास्तविक्ताओं पर निर्भर करती है कुछ चीजे काम करती हैं कुछ काम नहीं करती क्योंकि इसमें बहुत सारे बल शामिल है कई बार ये सब अपने आप ठेकाने पर आ जाता है और कई बार नहीं आता लेकिन हमारे जीवन में हम जो भी कर सकते हैं वो हम करेंगे या नहीं वो इसी के अनुसारत तय होता है अगर आप अपने स्वभाव से ही आनंदित हैं यानि कि आपको दुख का कोई डर नहीं है जब आपको दुख का कोई डर नहीं रहता किवल तभी आप पूरी गती से अपने जीवन में आगे बढ़ने का साहस करेंगे आप जो कुछ भी कर सकते हैं उसे करेंगे हमारे जीवन में अगर हम वो नहीं करते जो हम नहीं कर सकते हैं तो कोई बात नहीं लेकिन अगर हम वो नहीं करते हैं, जो हम कर सकते हैं, तो हमारा जीवन दुर्भाग्य पूर्ण होगा. ये मेरी इच्छा और आशरवाद है, कि आप ऐसा एक दुर्भाग्य न बने. आप जो कुछ भी कर सकते हैं, वो सब इस जीवन में होना ही चाहिए. अगर उसे होना है, तो इसके लिए जिस बुन्यादी महौल की जरूरत है, वो ये है कि आप खुद के स्वभाव से एक प्रसंद इंसान हैं. समय कहें? Still on, let's do it. Thank you. Thank you. Thank you.